हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों लास्ट क्लास में हमने एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था, final accounts of sole proprietors. तो उसमें मैंने आपको ट्रेडिंग अकाउंट और मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट ये दोनों सिखा दिया था। तो आज हमें एक क्वेश्चन स्टार्ट करना है, इलस्ट्रेशन नंबर एट। ये मैंने आपको लास्ट क्लास में ट्राई करने बोला था। अगर आपने <clears throat> ट्राई किया था और आपसे हो गया तो आप इस पार्ट को स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं, नहीं तो इस क्वेश्चन को आप मेरे साथ साथ सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> तो बेसिकली बच्चों ये जो क्वेश्चन है मिक्स है, इसमें आपको मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट भी बनाना है और आपको ट्रेडिंग अकाउंट भी बनाना है। तो इलस्ट्रेशन नंबर एट पर आ जाना, तो फटाफट से करते हैं इसको। तो देखो कह रहा है कि प्रिपेयर करो manufacturing account and trading account for the year ended thirtieth June two thousand twenty one. चलो ईयर छोड़ दो कि अजीब सी डेट पे एंड हो रहा है, बट बेसिकली आपको mainly manufacturing account and trading account बनाना है with the following figures extracted from the books of manufacturing concern. तो आपको <clears throat> रॉ मटेरियल का सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक दिया है, इसका इफेक्ट मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जाता है। फिर आपको वर्क इन प्रोग्रेस का ओपनिंग क्लोजिंग दिया है स्टॉक, तो ये भी मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जाता है। फिर आपको फिनिश गुड्स का ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक दिया है, ये आपका ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है, राइट। फिर आपको परचेज ऑफ मटेरियल दिया, मटेरियल बोले तो रॉ मटेरियल, ठीक है। तो वेजेस डायरेक्ट वेजेस है, ये भी मैन्युफैक्चरिंग, ये भी मैन्युफैक्चरिंग, स्टोर्स कंज्यूम्ड, सब ये सब भाई फैक्ट्री के अंदर खर्चे हो रहे हैं। मैंने आपको बताया था फैक्ट्री के अंदर सारे खर्चे आपके मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जाएँगे, सारे खर्चे फैक्ट्री के अंदर हो रहे हैं। इनडायरेक्ट वेजेस ये ओवरहेड्स होते हैं, ठीक है, all these are overheads. Stores consumed, indirect wages, ये सब आपका मैं, अ, ये आपका ओवरहेड्स है जो आपके मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जाएगा। फैक्ट्री रेंट, फैक्ट्री का खर्चा है, ओवरहेड्स है, मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जाएगा। Depreciation of plant and machinery, ये फैक्ट्री के अंदर प्लांट एंड मशीनरी उसका डेप्रिसिएशन है, ओवरहेड्स मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जाएगा। सेल्स आपका ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा। परचेज ऑफ फिनिश गुड्स, ध्यान रखना फिनिश गुड्स बोला है, तो अब ये ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा क्योंकि यहाँ पे हमने परचेज करा है। भाई हो सकता है कि हम मैन्युफैक्चरिंग भी करते होंगे कुछ सामान की और कुछ हम खरीद के भी बेचते होंगे, दोनों भी होंगे, हम मैन्युफैक्चरर भी होंगे, ट्रेडर्स भी होंगे, तो इसलिए हमने कुछ फिनिश गुड्स वगैरह खरीदे, वो हमारा बेसिकली चला जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में। तो वैसे तो कोई दिक्कत नहीं इस क्वेश्चन में। तो एक स्टूडेंट का वैसे कमेंट भी आया था कि सर एक क्वेश्चन करा लेना, तो कोई दिक्कत नहीं, करा लेते हैं क्वेश्चन आपको। आ जाओ, इलस्ट्रेशन एट है, बहुत ईजी। अगर मेरा कॉन्सेप्ट आपने कर लिया था लास्ट क्लास में तो वेरी इजी क्वेश्चन। तो आ जाओ, तो सबसे पहले बना लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट।
ठीक है, यहाँ बना लेंगे मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, यहाँ बना लेंगे ट्रेडिंग। तो फॉर्मेट रेडी कर लेता हूँ। चलो तो बच्चों यहाँ पे ये हो गया डेबिट, ये क्रेडिट। तो सबसे पहले आता है raw material consumed, raw material consumed, opening stock of raw material plus net purchase of raw material minus closing stock of raw material, सब कुछ गिवन है। ये रहा ओपनिंग स्टॉक एक लाख बीस हजार, लिखते हुए चलते हैं एक लाख बीस हजार plus purchase of raw material नीचे दिया था, ये रहा चार लाख, फोर लाख, ये यहां लिख देते हैं, minus closing stock of raw material ये रहा एटी। चलो जी, तो ये कितना आ रहा है दो प्लस, सॉरी ये आ गया चालीस, सॉरी चार चालीस आ रहा है ये, I think four lakh forty आ रहा है ये। चलिए और क्या आएगा, फिर वेजेस आएंगे इसमें, डायरेक्ट वेजेस, वेजेस गिवन कितने थे आपको, वेजेस वेजेस ये रहे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के, two lakh fifty thousand wages, सीधा सीधा। बाकी सब आपके ओवरहेड्स में आ गए, आप अलग-अलग नाम से भी लिख सकते हैं, बट आपको क्लैरिटी हो ताकि कि भाई जो बाकी खर्चे हैं सब ओवरहेड्स के अन-, अंदर आने वाले। जैसे स्टोर्स कंज्यूम्ड है थर्टी का, स्टोर्स कंज्यूम्ड थर्टी, और क्या है <clears throat> फिर आपका है indirect wages seventy two, indirect wages seventy two. तो बेसिकली स्टोर्स कंज्यूम जो होते हैं ना, ये इनको हम इनडायरेक्ट मटेरियल बोलते हैं, ये इनडायरेक्ट मटेरियल है। तो याद करना मैंने ओवरहेड्स इज इक्वल टू लिखवा रखा होगा लास्ट लेक्चर के नोट्स में, indirect material plus indirect wages या इनडायरेक्ट लेबर जो भी बोलो, plus indirect expense, other indirect expense. तो ये आपके सब मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में आते हैं। बेसिकली सब खर्चे आपके फैक्ट्री के अंदर हो रहे हैं। उसके बाद सेवेंटी टू के इनडायरेक्ट वेजेस आ गए। फिर फैक्ट्री रेंट चौबीस, फैक्ट्री रेंट चौबीस, आप अलग-अलग भी करके लिख सकते थे, कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई। वैसे भी अभी तो आपको प्रेजेंटेशन पे ध्यान देना ही नहीं, आपको तो बस कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है। Depreciation on plant and machinery forty, ये भी ओवरहेड्स है, depreciation of plant and machinery forty. I think that's it. और नहीं होंगे कोई खर्चे, मतलब, आ, आपके ओवरहेड्स में अंदर नहीं होंगे। तो इसका टोटल कर लो सब कितना आ रहा है, thirty, thirty plus seventy two plus twenty four plus forty, तो ये आ रहा है वन लाख सिक्सटी सिक्स। चलो जी ये हो गया। अच्छा, opening stock of raw material, sorry opening stock of W I P, वो यहाँ आता है, तो to opening W I P debit side पे आता है। तो ओपनिंग डब्ल्यू आई पी आपको ऊपर गिवन था, कितना गिवन था, ये था ट्वेंटी फोर। और closing stock of W I P credit side पे आता है, बाय क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी, ये गिवन है आपको sixteen. That's it, done done. आपका मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट आपका खत्म हो गया। अब आपका जो बैलेंसिंग फिगर बच के आएगा वो यहाँ बच के आ जाएगा इधर, तो इसको हम लिख देते हैं by trading account, by trading account. और इसका मतलब क्या होता है, मतलब भी पता होना चाहिए हमें, cost of goods manufactured during the year, ठीक है जी, ड्यूरिंग द ईयर। चलो जी, तो फटाफट से कैलकुलेट कर लेते हैं कितना आ रहा है ये, four lakh forty plus two lakh fifty plus one sixty six plus twenty four, तो टोटल आ रहा है एट लाख एटी। एट लाख एट्टी में से सोलह चले गए तो बच गए आपके eight sixty four. Clear, done हो गया ये। अब तो भाई ट्रेडिंग अकाउंट यहाँ तो कुछ नहीं है, पहले तो मैं इसको मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट से क्रॉस पोस्ट कर देता हूँ, ट्रांसफर कर देता हूँ, मुझे बोलना चाहिए टू मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट एट सिक्सटी फोर। अब फटाफट से ट्रेडिंग अकाउंट भी डन कर देते, कुछ है नहीं वैसे इसमें आएगा नहीं कुछ, जरूरत से ज्यादा ही बड़ा बना दिया मैंने, जरूरत नहीं थी इतनी बड़ी की, बट कोई दिक्कत नहीं। या opening stock of finish goods आ जाएगा पहले तो, ये भी गिवन था क्वेश्चन में आपको, तो कितना है ये eighty six four hundred, eighty six four hundred. इसके अलावा क्योंकि हमने परचेज भी कर रखे हैं कुछ finish goods, finish goods purchase कर रखे हैं, तो वो आपका ट्रेडिंग अकाउंट में आता है, जैसे कि नॉर्मल, नॉर्मली आता है ट्रेडिंग अकाउंट में। तो ये आएगा कितना, कहाँ गया नीचे, उसने लास्ट में दिया था शायद, ये रहा लास्ट में था टेन थाउजेंड, तो ज्यादा नहीं, दस हजार के गुड्स हमने खरीदे हैं। ज्यादातर हम लोग बेसिकली बेच के ही, सॉरी बना के बेचते होंगे। इधर आ जाता है सेल्स बाय सेल्स अकाउंट, या चलो सेल्स ही लिख देते हैं, अकाउंट नहीं लिखते जनरली इसमें, हम सीधा सेल्स लिख देते हैं। ये भी कि मैंने आपको सेल्स कितनी हुई है हमारी, ग्यारह लाख बीस, ग्यारह लाख बीस। और यहाँ पे आएगा बाय क्लोजिंग स्टॉक, ये भी फिनिश गुड्स का, तो ये भी गिवन है आपको ऊपर, यहाँ पे गिवन था, ये रहा सिक्सटी फोर। चलो जी डन हो गया। चलो कितना ग्रॉस प्रॉफिट है, जो भी है ग्रॉस लॉस बच रहा है चेक कर लेते हैं। तो ग्यारह लाख बीस, तो ये तो शायद आ रहा है ग्यारह चौरासी, इलेवन लाख एट्टी फोर। तो इलेवन लाख एटी फोर में से सब माइनस कर देते हैं, minus eighty six four hundred, minus eight lakh sixty four, minus ten thousand. तो ये बच रहा है, इधर बच रहा है बैलेंस यहाँ two twenty three six hundred. तो इसको हम बोलते हैं ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट। लो जी, तो डन हो गया illustration eight, I hope so कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। चलो जी, तो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे। नेक्स्ट आप हेडिंग डालना, नेक्स्ट है हमारा, तो दो तरह के अकाउंट हमने कर लिए, फटाफट से देख लेना। दो तरह के अकाउंट हमने कर लिए, एक हमने ट्रेडिंग अकाउंट कर लिया, एक हमने मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट भी कर लिया, ये रहा, ठीक है। थर्ड आ जाओ, बैलेंस शीट नहीं, बैलेंस शीट से पहले सॉरी आपका आएगा profit and loss account, profit and loss account. और इन सबके यूज मैं आपको ऑलरेडी लास्ट क्लास में लिखवा चुका था। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से निकलता है हमारा क्या, हमारा net profit and net loss निकलता है। तो फटाफट से इसका भी फॉर्मेट बना लो, profit and loss account for the year ended, जो भी है। चलो जी, तो देखो सबसे पहले इस अकाउंट की शुरुआत होती है विद द ग्रॉस प्रॉफिट या gross loss from trading account. तो हम ट्रेडिंग अकाउंट से ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस ट्रांसफर कर देते हैं अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ठीक है। तो लिख देता हूं from trading account, from ट्रेडिंग, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद डेबिट साइड पे हम अदर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस लिखते हैं, अदर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, ये इंडिविजुअली ऑफ कोर्स, ठीक है। अब इसको मैं जानबूझ के यहां पे लिख रहा हूं अंदर, ठीक है। इसमें कुछ कुछ हमें एडजस्टमेंट्स करनी पड़ती है, इसमें हमें कुछ कुछ एडजस्टमेंट्स करनी पड़ती है। क्या क्या, अगर कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है, अगर कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है तो वो हमें ऐड करना पड़ता है एडजस्टमेंट्स में, ध्यान रखना है, राइट। अगर कोई प्रीपेड एक्सपेंस है तो हमें माइनस करना पड़ता है। तो इसका लिंक आपको अपने एडजस्टमेंट एंट्रीज के चैप्टर से करना पड़ेगा भाई, देख लो, इसीलिए आपको वो अलग से सारा चैप्टर कराया जाता है। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की एंट्री होती है expense account debit to outstanding expense account, मतलब हम एक्सपेंस को इंक्रीज कर देते हैं। इसलिए अगर एडजस्टमेंट में है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस तो हमें एक्सपेंस इंक्रीज करना होगा। इसी तरह से प्रीपेड एक्सपेंस की एंट्री होती है prepaid expense account debit to expense account, तो मतलब हमें एक्सपेंस को कहीं ना कहीं कम करना होता है, इसलिए यहाँ पे भी प्रीपेड एक्सपेंस को हमने कम कर दिया, राइट। तो एक्रूअल कॉन्सेप्ट है और कुछ नहीं, अकॉर्डिंगली हमारा ये खर्चा यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। इसी सेम चीज आपकी क्रेडिट साइड पे होती है, हम अदर इनडायरेक्ट इनकम्स हैं जैसे वो लेते हैं, यहाँ पे अदर इनडायरेक्ट इनकम्स हम लेते हैं, और यहाँ पे भी वही बात है। पहली बात इंडिविजुअली लेना यहाँ पे इनकम इंडिविजुअली, दूसरी बात यहाँ पे भी वही एडजस्टमेंट, अगर वो बोलते हैं एक्रूड इनकम है तो याद करना है आपको एक्रूड इनकम की एंट्री क्या सीखी हुई है एडजस्टमेंट एंट्रीज के चैप्टर में, वो होती थी accrued income account debit to income account. Basically हम इनकम इंक्रीज करते थे, तो इसलिए यहाँ पे एक्रूड इनकम हमें प्लस करना पड़ेगा, इनकम बढ़ानी पड़ेगी। और इसी का उल्टा होता था इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, इसको हम लोग अनअर्न्ड इनकम भी बोलते थे। इसकी एंट्री होती थी income account debit to unearned income या to income received in advance account. Basically हम इनकम को कम करते थे, रिड्यूस करते थे, तो अकॉर्डिंगली हमें यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा। ये सब एडजस्टमेंट है, याद रखना भाई। बस या हमको ये सब काम करना पड़ता है। उसके बाद, उसके बाद भाई हमारा जो बैलेंस है वो या तो यहां बचता है या तो यहां बचता है। अगर जो डेबिट साइड पे बचता है तो इसको हम बोलते हैं नेट प्रॉफिट। और सर ये नेट प्रॉफिट जाता कहां है? ये नेट प्रॉफिट चला जाता है ट्रांसफर टू कैपिटल अकाउंट। तो हम लोग प्रोप्राइटर के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं कि भाई प्रॉफिट कैपिटल अकाउंट में जाना है, तो ये ओनर का है, इसीलिए हम लोग कैपिटल अकाउंट में डाल देते हैं। अगर यहाँ बैलेंस बचता है तो, और इधर बचता है तो हम बोलते हैं नेट लॉस। और इसका क्या होता है, इसका भी कुछ नहीं, इसका भी ये भी कैपिटल अकाउंट में जाता है, तो ट्रांसफर्ड टू कैपिटल अकाउंट। चलो जी, ये काम करना होता है आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। Very simple, basically accrual basis पे बनेगा ये, इसलिए हमें यहाँ पे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस और आपका प्रीपेड एक्सपेंस, एक्रूड इनकम, ये वो, इन सब चीजों की एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। ठीक है, जहां पे भी खर्चे बढ़ रहे हैं वो आपको बढ़ाने पड़ते हैं, जहां कम हो रहे हैं वो कम करने पड़ते हैं, जहां इनकम बढ़ रही है बढ़ानी पड़ती है, जहां कम हो रही है वो कम करनी पड़ती है, राइट। अच्छा, बाकी आप, बाकी आप direct indirect incomes, sorry indirect incomes expense, इन सबके एग्जाम्पल चाहे तो लिख सकते हो अगर आपको पता नहीं है तो। हमने जैसे इनडायरेक्ट एक्सपेंस की बात करी तो ये बाकी आपके बेसिकली जो खर्चे मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट या ट्रेडिंग अकाउंट में नहीं गए वो सारे खर्चे इसके अंदर आ जाते हैं, जैसे कि सैलरीज हो गई है ना, रेंट हो गया। अब यहाँ फैक्ट्री की रेंट की बात नहीं कर रहा, याद रखना भाई, ऑफिस का रेंट हो गया for example, of office, not factory. Of office लिखने की जगह मैं एक काम कर सकता हूं, इसके बैटरी में, अ, ब्रैकेट में लिख देता हूं, फैक्ट्री का रेंट की बात नहीं हो रही यहाँ पे, फैक्ट्री के रेंट की बात नहीं हो रही, कंफ्यूज नहीं होना। इसी तरह से एक और खर्चा आता है बड़ा ही इंपॉर्टेंट, डेप्रीसिएशन। सर डेप्रीसिएशन अभी मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में भी डाला भाई, फैक्ट्री से रिलेटेड नहीं है डेप्रीसिएशन, अदर है, अदर डेप्रीसिएशन, इसलिए आप बात आपको समझनी पड़ेगी। बहुत खर्चे हो सकते हैं, जैसे बैड डेट्स होता है, लॉस वगैरह होता है, बहुत कुछ होता है, बैड डेट्स हो गया और पोस्टेज का खर्चा हो गया, टेलीफोन एक्सपेंस हो गए, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, भाई सारी बाहर है फैक्ट्री के बारे में, हर खर्चे के सामने नहीं लिखूंगा ये, अंडरस्टूड है, फैक्ट्री के बाहर, बात क्लियर हो गई, ठीक है, एटसेट्रा। ये खर्चे मतलब बहुत हो सकते हैं, मैंने कुछ लिख दिए। वैसे ही इसी तरह से यहाँ पे आएगा इनडायरेक्ट इनकम्स। इनडायरेक्ट इनकम्स में क्या क्या चीजें आ गई, जैसे वो बोलेगा इंटरेस्ट रिसीव्ड, जैसे हो सकता है वो बोले रेंट रिसीव्ड, डिस्काउंट रिसीव्ड, ऊपर डिस्काउंट अलाउड आ जाएगा खर्चों में, और इनकम में डिस्काउंट रिसीव्ड आ जाएगा, बैड डेट्स रिकवर्ड, एटसेट्रा। तो ये मैंने ऐसे लिख दिया, अगर आपको दिक्कत हो तो आप भी लिख लो भाई, क्लैरिटी रहनी चाहिए, बाकी कुछ भी नहीं है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, राइट। चलिए बच्चों इलस्ट्रेशन नंबर फोर करते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर फोर वो कह रहा है from the following particulars presented by Shri Tirthankar for the year ended thirty first March दो हज़ार इक्कीस, प्रिपेयर करो पी एन एल अकाउंट। क्या क्या दे रखा है आपको? ग्रॉस प्रॉफिट दे रखा है, रेंट बाईस हजार, सैलरीज दस हजार, कमीशन उसने बोला क्रेडिट, कमीशन क्रेडिट, ठीक है। तो कमीशन क्रेडिट का मतलब क्या हुआ कि ये इनकम है भाई, क्योंकि इनकम क्रेडिट होती है, एक्सपेंस डेबिट होता है, राइट। तो दिस इज एन इनकम और इनडायरेक्ट इनकम है। सारी इनकम अदर देन सेल यार इनडायरेक्ट ही है, सीधी बात है, इनकम में कोई दिक्कत नहीं। इंश्योरेंस आठ हजार नॉर्मल एक्सपेंस है, इंटरेस्ट क्रेडिट, फिर से देखो इंटरेस्ट उसने बोल दिया credit, same thing, now it is an income. Bad debts दो हजार, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स एक अप्रैल दो हजार अट्ठारह, यानी एक अप्रैल दो हजार बीस होगा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। तो बेसिकली ओपनिंग बैलेंस है, ठीक है। तो करेक्शन कर लेना अपने पास, ये फर्स्ट अप्रैल दो हजार बीस होगा, चार हजार। तो सन्ड्री डेटर्स चालीस हजार है, डिस्काउंट रिसीव्ड दो हजार है, रिसीव्ड है मतलब इनकम है अगेन, प्लांट एंड मशीनरी अस्सी हजार है, एडजस्टमेंट दे रखी है आपको। तो सबसे पहले बोला आउटस्टैंडिंग सैलरीज चार हजार, तो ये एक्सपेंस में ऐड हो जाएगा। Rent paid for eleven months, इसका मत, क्या मतलब है कि एक मंथ का रेंट आउटस्टैंडिंग है, क्योंकि भाई बारह महीने का रेंट होना चाहिए तो हमने ग्यारह महीने का ही पे करा, तो इसका मतलब ऊपर जो रेंट आ रहा है बाईस हजार का, ये ग्यारह महीने का ही आ रहा है, एक महीने का रेंट आपका आउटस्टैंडिंग है, ठीक है। तो कितना होगा मैं यही निकाल लूं भाई, एक महीने का रेंट कितना होगा मैं यही निकाल लूं, तो बाईस हजार का रेंट ग्यारह महीने का है, तो पर मंथ रेंट कितना हो गया दो हजार, तो ये आपका आउटस्टैंडिंग रेंट होगा, this will be your outstanding rent, ठीक है। उसके बाद interest due but not received amounting to दो हजार, ये एक्रूड इनकम की बात कर रहा है कि इंटरेस्ट कमा लिया, ड्यू हो गया बट मिला नहीं है। Prepaid insurance amounted to rupees दो हजार, अच्छा एक्रूड इनकम का क्या करते हैं, इनकम में ऐड करते हैं। इसके अलावा आउटस्टैंडिंग रेंट, रेंट खर्चे में ऐड करेंगे, प्रीपेड इंश्योरेंस, इंश्योरेंस के खर्चे में माइनस करेंगे, depreciation plant and machinery by ten percent per annum, ये आपका सेपरेट एक्सपेंस आ जाएगा डेप्रिसिएशन। फर्दर बैड डेट्स, याद करो भाई फर्दर बैड डेट्स 2000, याद करो चैप्टर कर चुके हो आप, ये अलग से चैप्टर सारा कुछ हो चुका है। फर्दर बैड डेट्स क्या होता है, एग्जिस्टिंग बैड डेट्स क्या होते हैं, ओपनिंग प्रोविजन, क्लोजिंग मेंटेन करना है, सब कुछ सीख चुके हो भाई आप। अगर याद नहीं है तो आपको चैप्टर पुराने रिवाइज करने पड़ेंगे, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो क्योंकि पॉसिबल नहीं है, इसके ऊपर सारा चैप्टर डिटेल में अच्छे से हो चुका है, आपको कवर किया जाता, करवाया जाता है ताकि यहाँ प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो अगर प्रोविजन, बैड डेट्स, इन सब में इनके अकाउंटिंग में प्रॉब्लम आती है तो ऑलरेडी सारा लेक्चर कर चुका हूं भाई, अपलोड चैनल पे है, इसी प्लेलिस्ट में आप चेक कर लेना, आपको डिटेल मिल जाएगी। डिटेल में सारा कॉन्सेप्चुअल अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, दो मेथड्स होते हैं, मेथड वन एंड टू क्या होते हैं, वो सब सिखा चुका हूं, तो वो आपको रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। वो कहता है make a provision for bad debts at the rate of five percent on debtors, पांच परसेंट का प्रोविजन मेंटेन करना है। Commission received in advance, income received in advance है दो हजार, आपको पीएनएल अकाउंट बनाना है। आओ, कोई जान नहीं है भाई क्वेश्चन में, अगर आपको कॉन्सेप्ट आता है, बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट के ऊपर है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। आओ सबसे पहले शुरुआत करेंगे विद ग्रॉस प्रॉफिट, वो गिवन है क्वेश्चन में। तो ग्रॉस प्रॉफिट कितना दे रखा है आपको, एक लाख रुपए का। क्वेश्चन खोल के रखना अपने पास प्लीज, ठीक है। उसके बाद रेंट खर्चा है, इधर आएगा रेंट बाईस हजार, बट हमने बोला एक महीने का रेंट आउटस्टैंडिंग है वन मंथ, वो हमने कितना निकाला था दो हजार, तो फाइनल रेंट का खर्चा कितना आएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड। और क्या दे रखा है, सैलरीज दे रखी है दस हजार, लेकिन इसकी भी एडजस्टमेंट है सैलरीज की, इसको भी उसने बोल रखा है आउटस्टैंडिंग है, तो ये ऐड हो जाएगा आउटस्टैंडिंग सैलरीज, तो खर्चा कितना आएगा चौदह हजार। उसके बाद interest due but not receive, अच्छा एडजस्टमेंट बाद में देख लेंगे, यहीं आते commission credit by commission, income है बाय कमीशन, ये है बारह हजार। कमीशन में उसने बोल रखा है received in advance, received in advance, तो ये कितना है रिसीव्ड इन एडवांस, ये माइनस होता है कमीशन रिसीव्ड इन एडवांस, ये माइनस कर देंगे तो बाहर आ गया दस हजार। और क्या दे रखा है, इंश्योरेंस दे रखा है, टू इंश्योरेंस इंश्योरेंस है आठ हज़ार का, इंश्योरेंस है आठ हज़ार का, प्लस नहीं इसमें क्या था, प्रीपेड था क्या? आ, हाँ प्रीपेड था, तो वो माइनस हो जाएगा, प्रीपेड माइनस टू थाउजेंड, तो बाहर आ गया छह हजार। बस सिंपल है यार, बिल्कुल आसान। अच्छा बैड डेट्स वगैरह की मैं लास्ट में कर लेता हूँ, पहले मैं बाकी चीजें देख लेता हूँ। डिस्काउंट रिसीप्ट, बैड डेट्स और प्रोविजन की मैं एक साथ करा दूँगा लास्ट में, अकाउंट वगैरह बना लेंगे हम लोग, तो बाकी कर लेते हैं। बाय डिस्काउंट रिसीप्ट, इनकम है, डिस्काउंट रिसीप्ट कितना है, दो हजार। इसके अलावा उसने डेप्रिसिएशन बोल रखा था प्लांट एंड मशीनरी पे दस परसेंट पर एनम के हिसाब से चार्ज करना है, तो प्लांट एंड मशीनरी उसने अस्सी हजार की बताई थी, इसका दस परसेंट निकाल लो, ये आ गया आठ हजार। लो जी, बस वर्किंग नोट में मैं आपको एक जैसे सिखा रखा है आपको provision for doubtful debt account बना के दिखा रहा हूं, ठीक है। तो भाई याद कर लेना, आपको अकाउंटिंग के मेथड वन एंड टू दो मेथड सिखा रखे हैं चैप्टर में। मैं हमेशा, मैंने शायद बताया भी होगा अपने लेक्चर में, मैं मेथड वन ही प्रेफर करता हूं, तो I would stick with method one. और जिन तो बच्चों को समझ ही नहीं आ रहा ये मेथड वन क्या है टू क्या है, वो तो कृपया करके वो चैप्टर करके आए, क्योंकि वो आपके सिलेबस में है, सेपरेट चैप्टर है। तो वो तो बच्चे भाई चाहे तो पहले वो रिवाइज करके आए, बिकॉज उसके ऊपर अलग लेक्चर में हम लोगों ने सीख रखे दोनों भी मेथड्स ऑफ अकाउंटिंग, मैंने बिल्कुल करा रखा है सब कुछ, और बिल्कुल प्रूफ के साथ देखा हुआ है कि मेथड वन और टू में पीएनएल में सेम ही इफेक्ट जाता है, सब कुछ सिखा रखा है, ठीक है, कॉन्सेप्चुअली कवर्ड है, बट अब दोबारा नहीं उतना हो सकता, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उस पर हम अलग टाइम दे चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। हाँ, बाकी जिन बच्चों को पता है उनको क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि भाई मैं, मैं, मैं मेथड वन फॉलो कर रहा हूँ, आप कोई भी फॉलो कर लो, आंसर में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। चलो तो सबसे पहले एग्जिस्टिंग प्रोविजन चेक कर लो, वो आपको मिल जाएगी जो उसने ऊपर दी थी, ये रही फर्स्ट अप्रैल 2020 की, जहां पे थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक भी थी। चार हजार का आपका ओपनिंग प्रोविजन है। उसके बाद हम यहाँ पे बैड डेट्स डालते हैं, याद करना बच्चों, मैं आपको फटाफट वाला याद दिलाते हुए चलूंगा। यहाँ पे हम दोनों बैड डेट्स डालते हैं, एग्जिस्टिंग भी और फर्दर भी, existing bad debts also further भी, है ना। हमने सीखा था हम बैड डेट्स को प्रोविजन से बेसिकली एडजस्ट कर देते हैं, <coughs> ठीक है। तो कितने बैड डेट्स हैं, दो हजार रुपए के एग्जिस्टिंग बैड डेट्स है, ये रहे दो हजार के एग्जिस्टिंग बैड डेट्स हैं, और फर्दर बैड डेट्स उसने यहाँ एफ पॉइंट पे दे रखे थे दो हजार के, तो two plus two that is four, तो यहाँ लिख देते हैं two existing plus two further, तो टोटल हो गए फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड के बैड डेट्स हो गए। इसके बाद और क्या है, उसके बाद हमें क्लोजिंग प्रोविजन निकालना होता है, टू बैलेंस सीडी। ये भी याद करना भाई, गिवन जो डेटर्स हैं वो लेने हैं, उसमें अगर डेटर्स में कोई एडजस्टमेंट हुआ है वो वो जो भी है एडजस्ट करके फिर बचे हुए डेटर्स पे प्रोविजन कैलकुलेट करना है। तो देखो डेटर्स तो चालीस हजार है, चालीस हजार, इसमें से फर्दर बैड डेट्स कम हुए हैं और दो हजार के, तो अब मेरे डेटर्स हो गए forty two, thirty eight thousand के। इसका कितना परसेंट मेंटेन करना है हमको, इसका हमें मेंटेन करना है फाइव परसेंट, फाइव परसेंट। चलो तो थर्टी एट थाउजेंड का फाइव परसेंट, तो ये आ रहा है उन्नीस सौ, नाइनटीन हंड्रेड। लो तो मुद्दे की बात यह है कि यहाँ हमारा बैलेंस बच गया पीएनएल का नाइनटीन हंड्रेड, तो ये फिगर चली जाएगी आपके पीएनएल अकाउंट पे। तो to provision for doubtful debt account ये हमने वर्किंग नोट में निकाल लिया उन्नीस सौ, ठीक है। अब बैड डेट्स वगैरह डालने की कोई जरूरत नहीं, बिकॉज वो हमने ऑलरेडी इसी अमाउंट में ऑलरेडी इंक्लूड कर दिया। बस खत्म, कहानी खत्म। तो अब आप बस निकाल लो नेट प्रॉफिट या नेट लॉस जो भी बच रहा है। तो देख लेते कितना बच रहा है, क्या बच रहा है। तो एक लाख का तो ग्रॉस प्रॉफिट ही था, तो भाई इसका मतलब तो नेट प्रॉफिट ही बचने वाला है। तो टोटल आ रहा है एक लाख बारह। बुक वालों का देखोगे तो कंफ्यूज मत होना, उन्होंने मेरे ख्याल से मेथड नंबर टू फॉलो कर रखा होगा। अगर आपको मेथड टू चेक करना है तो मैं लिख देता हूं note for method two refer book solution. तो जहां तक मेरा गेस वर्क है, मैंने ध्यान से तो नहीं देखा, पर जितना मैंने देखा उन्होंने मेथड टू फॉलो कर रखा है, ठीक है। उन्होंने मेथड टू कर रखा है फॉलो, बट मैंने मेथड वन किया है। प्रूव हो जाएगा कि चाहे मेथड टू करो चाहे वन करो, आंसर आपका सेम ही आने वाला है, ठीक है। तो ये हो गया एक लाख बारह। अब इसमें से सारे खर्चे हटा दो, माइनस चौबीस, माइनस चौदह, माइनस छः, माइनस आठ और माइनस उन्नीस सौ। तो ये आ रहा है एक लाख बारह।
अरे एक चीज रह गई थी ना यार, अरे भाई एक्रूड इंटरेस्ट, अरे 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 एक एक्रूड इंटरेस्ट भी था दो हजार रुपये का, वो रह गया था। तो by interest, by accrued interest, interest की इनकम भी थी वो भी रह गई। एक इंटरेस्ट क्रेडिट भी दे रखा था ना उसने, वो कैसे मिस हो गया भगवान जाने। अरे यार इंटरेस्ट क्रेडिट कितना दे रखा था उसने, दे रखा था, कहाँ गया ये रहा छह हजार, प्लस एक्रूड इंटरेस्ट था इस पे। एक्रूड इंटरेस्ट कितने रुपए का था, एक्रूड इंटरेस्ट था दो हजार का, दिस वॉज एट थाउजेंड। तो एक लाख बारह प्लस आठ, अब टोटल हो गया एक लाख बीस, एक लाख बीस। अब आपका बच गया नेट प्रॉफिट, ठीक है। तो एक इंटरेस्ट इनकम मिस हो गई, उसकी वजह से थोड़ा पहले गलत आ रहा था आंसर, बट अब सही आ गया। हाँ बाकी आप चेक कर सकते हो, मेथड नंबर टू से बुक वालों ने कर रखा होगा, उनका भी सेम नेट प्रॉफिट आ रहा होगा सिक्सटी सिक्स वन हंड्रेड। बात समझ में आ गई। तो अगर आपको मेथड वन समझना है तो मतलब किसका मेथड वन, ऑफ कोर्स इसका मेथड वन, तो मेथड वन मैंने कर रखा है, मेथड टू वाला जो है वो बुक वालों ने कर रखा है, ठीक है जी। चलिए बच्चों, तो फोर्थ हेडिंग डालना आप अपनी बैलेंस शीट, बैलेंस शीट, ठीक है। तो बैलेंस शीट क्या होती है, बैलेंस शीट एक स्टेटमेंट होता है बेसिकली जो आपकी एसेट्स और लाइबिलिटीज की पोजीशन बताता है, जिसको हम फाइनेंशियल पोजीशन भी बोलते हैं। तो ये कैसे बनता है देखो, तो हम हेडिंग डालते हैं इसमें बैलेंस शीट एज ऑन, मतलब ये एक as on a particular date बनती है, ठीक है। तो बैलेंस शीट एज ऑन, यहां लिखते हैं हम लाइबिलिटीज, यहां लिखते हैं एसेट्स, ठीक है। उसके बाद एसेट्स, चलो लाइबिलिटी साइड से शुरुआत करते हैं। तो लाइबिलिटी में हम सबसे पहले लिखते हैं कैपिटल, कैपिटल। इसमें जो नेट प्रॉफिट या नेट लॉस होता है जो आपके बेसिकली पीएनएल अकाउंट में निकलता है वो प्लस या माइनस होता है। इसके अलावा अगर कोई ड्राइंग्स वगैरह होती है गिवन हो चाहे वो एडजस्टमेंट में हो, वो यहाँ से माइनस हो जाती है। और कभी-कभी इसके अलावा कुछ और भी एडजस्टमेंट हो सकती है, आपको करनी पड़े, जो भी है वो प्लस या माइनस होती है। ये सब कर करा के आपका फाइनल क्लोजिंग कैपिटल बाहर निकल के आ जाता है। फिर हम लिखते हैं लॉन्ग टर्म या नॉन करंट लाइबिलिटीज। तो ये सिर्फ एक एग्जॉस्टिव कोई बैलेंस शीट नहीं है, ये बस एक इलस्ट्रेटिव बैलेंस शीट है, ठीक है। This is just an illustrative balance sheet. ऐसी ही होगी, यही आइटम होंगे, इसके बाहर कुछ नहीं होगा, जो भी है ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज में जैसे क्या आ गए, जैसे लोन्स आ गए, मानो लोन फ्रॉम बैंक हो गया, कोई और अनसिक्योर्ड लोन हो गया, ठीक है। इसके अलावा एटसेट्रा, मैं एटसेट्रा लिख देता हूँ, कतई आप बोलोगे भाई यही इतना ही आएगा, नहीं और भी आ सकता है, जो भी है। इसी तरह से फिर आती है इसमें शॉर्ट टर्म या करंट लाइबिलिटीज। शॉर्ट टर्म या करंट लाइबिलिटीज आती है इसमें। इसमें क्या क्या आता है, बहुत सारी चीजें आ सकती है। इसमें आपके शॉर्ट टर्म वाले लोन्स आ सकते हैं, और क्या आ सकता है इसमें, आपके क्रेडिटर्स आ सकते हैं, बिल्स पेबल आ सकता है, कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है वो आ सकता है, कोई इनकम रिसीव्ड इन एडवांस है वो आ सकता है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। हो सकता है हमारे कस्टमर्स से कुछ एडवांस मिल रखा हो, एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स, मतलब एटसेट्रा। बहुत चीजें आ सकती है, मैं सारा नहीं लिखवा सकता, बट आप समझ गए, बहुत सारी चीजें इसमें आ सकती हैं। ऐसी एसेट्स में हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं लॉन्ग टर्म या नॉन करंट एसेट्स। इसमें क्या क्या आता है, जैसे इसमें फिक्स्ड एसेट्स आते हैं, मैं इसको पीपीई बोल सकता हूँ, पीपीई याद होगा, पीपीई डेप्रिसिएशन चैप्टर में कर रखा था हमने। कोई इनटेंजिबल एसेट्स हैं वो आ सकते हैं इसमें। आपके लोन्स एंड एडवांसेस अगर आपने किसी को दे रखा है जो कि लॉन्ग टर्म नेचर का है वो आ सकता है। फिर आपके आते हैं इसमें शॉर्ट टर्म या करंट एसेट्स।
बहुत कुछ आ सकता है इसमें। इन्वेंट्री आती है, बेसिकली इसका मतलब हो गया क्लोजिंग स्टॉक। अब इन्वेंट्री में बहुत सारी चीजें इंक्लूडेड होती है भाई, खाली सिंपल क्लोजिंग स्टॉक नहीं। अगर कोई गुड्स इन ट्रांजिट है वो भी आएगा। कंसाइनमेंट चैप्टर में कंसाइनमेंट स्टॉक याद है होता था, जो अनसोल्ड स्टॉक होता था विद द कंसाइनर, उसमें भी गुड्स इन ट्रांजिट भी, कंसाइनर नहीं सॉरी कंसाइनी, और उसमें भी गुड्स इन ट्रांजिट होता था। एडजस्टमेंट एंट्रीज के चैप्टर में हम लोगों ने इन्वेंट्री विद कस्टमर देखा था, pending approval, pending approval link है भाई, मैंने बोला था इस चैप्टर का ये फाइनल accounts में बहुत सारे लिंकेजेस है एटसेट्रा। तो बेसिकली इन्वेंट्री स्टॉक में सब कुछ आ गया, रॉ मटेरियल है वो भी आएगा, रॉ मटेरियल का स्टॉक है, डब्ल्यू आई पी है, सब कुछ आएगा इसके अंदर, स्टोर, स्पेयर्स, लूज टूल सब आ जाएगा, राइट। अच्छा, डेटर्स हो गए आपके, वो आ जाएँगे, बिल्स रिसीवेबल हो सकते हैं, वो आ सकता है, और क्या हो सकता है, प्रीपेड एक्सपेंस हो सकते हैं, प्रीपेड एक्सपेंस, और क्या हो सकता है आपके, एक्रूड इनकम हो सकते हैं जो आए भी थे हमारे पिछले क्वेश्चन में, पीएनएल वाले क्वेश्चन में। और क्या हो सकता है बताओ भाई, और, और cash at bank, cash in hand etcetera. और लास्ट में क्या होता है, बैलेंस शीट बनाने के बाद इसका टोटल मैच हो जाता है। ये है बैलेंस शीट की कहानी। तो बैलेंस शीट का टोटल इक्वल आता है, ठीक है जी। तो ये नहीं कि भाई ऐसी ही यही बैलेंस शीट होगी, यही चीजें आ सकती है, ना कम ना ज्यादा, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो डिपेंड करेगा। ये मैंने इलस्ट्रेटिव बैलेंस शीट बनाई है भाई, मैं लिख देता हूँ यहाँ कहीं इलस्ट्रेटिव, आपको दिखाने के लिए, समझाने के लिए। अब बैलेंस शीट में हेर फेर हो सकता है, ठीक है जी। मेन क्या है, लेफ्ट साइड में लाइबिलिटीज, राइट साइड में एसेट्स, ये तो याद रखना आपको, ठीक है। उसके बाद आप एक छोटा सा इससे रिलेटेड पॉइंट लिखो, लिखना ग्रुपिंग एंड मार्शलिंग।
ग्रुपिंग एंड मार्शलिंग दो टर्म्स हैं, एक है ग्रुपिंग एक है मार्शलिंग। तो ग्रुपिंग, ग्रुपिंग का क्या मतलब होता है लिखो, बहुत सिंपल है। It means placing items of similar nature under a common head in balance sheet. Bracket में एग्जांपल लिख लो, example all debtors account are grouped are grouped under sundry debtors in balance sheet. तो ग्रुपिंग का मतलब क्या होता है, जो बैलेंस शीट में सिमिलर नेचर के आइटम्स है उसको हम एक कॉमन हेड बना के प्रेजेंट कर देते हैं। इससे क्या है कि बैलेंस शीट बल्कि कम लगती है। अब मानो एक रियलिटी में मेरे डेटर्स हैं, मेरे पास 100 डेटर्स हैं, 31 मार्च को 100 डेटर्स से पैसा लेना है, तो अब बैलेंस शीट में क्या मैं 100 डेटर्स के नाम अलग-अलग दिखूँगा? नहीं, मैं कॉमन लिख दूँगा। अगर आप यहाँ बैलेंस शीट भी देखो तो मैंने क्या लिखा, मैंने सीधा डेटर्स लिख दिया। इसमें सारे रामू, शामू, सोनू, मोनू जितने भी डेटर है मेरे, सबके बैलेंसेस एक के अंदर ही आ गए डेटर के अंदर। इसी तरह प्रैक्टिकली बहुत सारे बिजनेसेस में, बड़े बिजनेसेस में बैंक, कई सारे बैंक के अकाउंट पे हमारा अकाउंट खुला होता है, कई सारे बैंक के पास हम अलग-अलग अकाउंट खोल के रखते हैं। तो अब क्या सारे बैंक अकाउंट अलग-अलग से दिखाते रहेंगे बैलेंस शीट में? नहीं, हम एक साथ लिख देते हैं cash at bank. Same thing goes with creditors, same thing goes with outstanding expense. अगर मेरे 10-15 आउटस्टैंडिंग खर्चे, सैलरी भी है, रेंट भी है, बहुत सारे आउटस्टैंडिंग खर्चे, तो क्या मैं अलग-अलग सबको दिखाऊं? नहीं, मैं उसका एक कॉमन हेड के अंदर दिखा देता हूं, दैट इज आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। इसी को हम बोलते हैं ग्रुपिंग। इसी को हम क्या बोलते हैं? ग्रुपिंग। राइट, क्लियर हो गया? अच्छा, इसी तरह से दूसरा होता है मार्शलिंग। स्पेलिंग ध्यान से रखना, M A R S H A double L I N G, marshalling. Marshalling का क्या मतलब होता है? It means order in which items in balance sheet will appear, will appear, ठीक है। तो मार्शलिंग का मतलब होता है किस ऑर्डर में हम अपने आइटम्स को दिखाएँगे, हम किस ऑर्डर में अपने चीजों को बैलेंस शीट में एसेट्स है लाइबिलिटीज है उसको किस ऑर्डर में दिखाएँगे, उसका हम बोलते हैं marshalling. Predominantly speaking there are two types of marshalling. दो तरह के ऑर्डर होते हैं बेसिकली। ऑर्डर की बात कर रहे हैं हम लोग, किस सीक्वेंस में चीजें आएँगी। एक हम बोलते हैं ऑर्डर ऑफ परमानेंस या रिजिडिटी, एक होता है order of liquidity. Order of permanence, order of liquidity. Order of permanence का मतलब यह होता है कि हम पहले लॉन्ग टर्म एसेट्स या जो भी है लाइबिलिटीज को पहले दिखाते हैं, उससे भी पहले रादर मैं ऐसे दिखा देता हूं, मैं इंडिविजुअली साइड पे उठा लेता हूं। लाइबिलिटी साइड की बात करेंगे तो अगर मैं लाइबिलिटी साइड की बात करूं तो पहले हम लोग कैपिटल दिखाते हैं, फिर हम लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज दिखाते हैं, फिर हम शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज दिखाते हैं। इसका मतलब जो ज्यादा लंबी चलने वाली चीज है, कोई भी लाइबिलिटी जो सबसे ज्यादा लंबी चलेगी, जो ज्यादा रिजिड रहेगी, जो परमानेंट रहेगी, वो सबसे पहले दिखानी। कैपिटल तो परमानेंट रहेगा, कभी नहीं जाएगा, जब तक बिजनेस जिंदा है कैपिटल हमेशा आता रहेगा बैलेंस शीट में, तो इसलिए वो सबसे पहले आएगा। फिर उसके बाद लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज, वो लाइबिलिटीज जो एक साल बाद, मोर देन वन ईयर बाद आपको रीपे करनी है, वो ज्यादा परमानेंट रहेगी। और फिर शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज रहती है। रादर इनके अंदर भी हम शफलिंग कर सकते हैं, बट मेन ये है कि पहले लॉन्ग टर्म आइटम्स आएँगे, फिर शॉर्ट टर्म आइटम्स आएँगे। इसी तरह से एसेट साइड पे भी सेम चीज, एसेट साइड पे भी सेम चीज, पहले हम लोग लॉन्ग टर्म एसेट्स दिखाते हैं, फिर हम लोग शॉर्ट टर्म एसेट्स दिखाते हैं। ये होता है ऑर्डर ऑफ परमानेंस। अब इसका ही उल्टा हो गया ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी। जब हम लिक्विड चीजें पहले दिखाएँगे तो ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी में क्या होगा, इसका उल्टा हो जाएगा। लाइबिलिटी साइड में सबसे पहले शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी आती है, उसके बाद लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी आती है, उसके बाद लास्ट में कैपिटल आता है। इसी तरह से एसेट साइड पे सबसे पहले शॉर्ट टर्म एसेट्स आते हैं, उसमें भी सबसे लिक्विड एसेट पहले आएगा, cash in hand, cash at bank, ये सबसे लिक्विड एसेट माने जाते हैं, ये पहले आएँगे। इसके बाद लॉन्ग टर्म एसेट्स आएँगे। बस समझ में आ रही है? बट जनरली मैं बता देता हूँ, जनरली ये फॉलो होता है। आपने अगर शेड्यूल थ्री पढ़ा होगा बचपन में कंपनीज एक्ट का, वो भी ऑर्डर ऑफ रिजिडिटी या परमानेंस में ही बना हुआ है। इवन जब मैंने यहाँ बैलेंस शीट बनाई, ये भी मैंने ऑर्डर ऑफ परमानेंस में बनाई। अगर आप देखोगे, मैंने पहले लाइबिलिटी में कैपिटल लिखा, फिर मैंने लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज लिखी, फिर लास्ट में शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज लिखी।
सिमिलरली एसेट साइड में भी पहले मैंने लॉन्ग टर्म एसेट्स लिखे, फिर मैंने शॉर्ट टर्म एसेट्स लिखे। तो मैंने भी देखो ऑर्डर ऑफ परमानेंस में बनाया, तो practically speaking order of permanence ज्यादा आपका कॉमन होता है, ठीक है। बाकी एक पॉइंट क्योंकि आपके पास दे रखा है आपके मटेरियल में, तो वो मैं लिख रहा हूं भाई, लेकिन प्रैक्टिकल रेलिवेंस बिल्कुल भी नहीं है उसका, तो स्टार डाल के लिख लो, चलो स्टार डाल के लिख लो इसमें नीचे। एक आपके किताब वालों ने कुछ मिक्स्ड ऑर्डर करके भी बोला हुआ है, हालांकि बिल्कुल ही इम्प्रैक्टिकल चीज है ये मिक्स्ड ऑर्डर, बट क्योंकि दी है तो मैं लिखवा देता हूं भाई, कहीं ऐसा ना हो वो पूछ ही ले आपसे एमसीक्यू में, है ना। तो स्टडी मटेरियल में हमें सभी कुछ कवर करके जाना चाहिए। तो ये कहता है जो एसेट साइड है आपकी बैलेंस शीट की, ये ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी में होगा, है ना, और जो लाइबिलिटी साइड है वो ऑर्डर ऑफ परमानेंस। बस, तो ये आप डाल लिख के बस छोड़ दो भाई, कभी आ गया क्वेश्चन तो करने आना चाहिए, नहीं आया तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है जी, पॉइंट क्लियर। चलिए बच्चों, तो लास्ट अपना मेन टॉपिक इस चैप्टर का वो है एडजस्टमेंट्स। मैंने आपको बताया था कि फाइनल accounts में हमें एडजस्टमेंट्स भी करनी पड़ती है to prepare the final accounts. तो कुछ इंपॉर्टेंट सेलेक्टिव एडजस्टमेंट्स की हम बात करेंगे जो ज्यादा कॉमन होती है, जो, जिसमें हो सकता है कुछ टेढ़ापन हो, ठीक है। बहुत सारी एडजस्टमेंट्स आपको, अ, पुराने चैप्टर्स में भी मिल जाएगी। हमने एडजस्टमेंट एंट्रीज का चैप्टर किया था, उससे लिंक बैठेगा। आपने प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट वाली एक चैप्टर किया था, उससे आपका लिंक बैठेगा। तो हम क्या कि क्विकली एक समराइज्ड वे में डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या एडजस्टमेंट्स यहाँ पे होंगी, ठीक है। तो फर्स्ट लिख लो इसमें आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। अच्छा, यहाँ पे एडजस्टमेंट्स का मतलब क्या होता है? एडजस्टमेंट्स मतलब वो चीजें जो आपको ट्रायल बैलेंस के बाहर गिवन है, given outside trial balance, given outside trial balance. तो ये आप लिख लो, ठीक है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। तो पहला है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, इसका क्या क्या होता है फटाफट एकदम क्विकली। एक तो बच्चों ये ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट में, एक तो ये ट्रेडिंग या पीएनएल अकाउंट में प्लस हो जाता है एक्सपेंस के अंदर, और दूसरा ये बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड पे आता है, तो ठीक है, तो एंट्री वही होती है ना, मैं पहले भी बता चुका हूँ, expense account debit to outstanding expense. तो एक तरफ तो हम एक्सपेंस बढ़ा देते हैं, दूसरी तरफ हम लोग बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड पे दिखाते हैं। अगर आपको outstanding expense given in trial balance है, गिवन इन ट्रायल बैलेंस, तो क्या, तो फिर आपको सिर्फ बैलेंस शीट में ही दिखाना है, ओनली बैलेंस शीट। तो बिल्कुल ऐसे शॉर्ट शॉर्ट में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं मैं, ठीक है। इसी तरह से सेकंड है आपका प्रीपेड एक्सपेंस। प्रीपेड एक्सपेंस का क्या करना होता है आपको, तो एक तो वही ट्रेडिंग या पीएनएल अकाउंट, भाई खर्चा है ना, खर्चा आप ट्रेडिंग अकाउंट में भी आ सकता है, पीएनएल में भी आ सकता है। मेन है कि आपको रिस्पेक्टिव एक्सपेंस में से माइनस करना होता है और बैलेंस शीट में ये आ जाता है एसेट साइड पे, बैलेंस शीट पे ये एसेट साइड पे आ जाता है। तो एंट्री होती है prepaid expense account debit to expense account. तो प्रीपेड एक्सपेंस एक एसेट क्रिएट हो जाता है और एक्सपेंस हमारा कम हो जाता है। और अगर प्रीपेड एक्सपेंस गिवन है इन ट्रायल बैलेंस, अगर ट्रायल बैलेंस में आपको प्रीपेड एक्सपेंस दिखता है तो याद रखना ओनली बैलेंस शीट, सिर्फ बैलेंस शीट का वाला ही पॉइंट आएगा। सिंपल रीजन है भाई, क्योंकि एक्सपेंस ऑलरेडी कम हो चुका होगा, एंट्री पास हो चुकी होगी, तो आपको सिर्फ एसेट है प्रीपेड एक्सपेंस का, उसका बैलेंस शीट में दिखाना है। थर्ड है आपका एक्रूड इनकम, यानी वो इनकम जो कमा तो ली लेकिन अभी मिली नहीं है, तो इसका क्या करना होता है आपको एक्रूड इनकम का, तो एक तो पीएनएल अकाउंट में ये प्लस हो जाता है इन इनकम, और बैलेंस शीट में क्योंकि यहां पे एक एसेट क्रिएट हो जाता है तो ये एसेट साइड पे आ जाता है। और वही बात, अगर आपको एक्रूड इनकम ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो फिर only balance sheet, only balance sheet. तो बस याद रखना है ना। तो एक्रूड इनकम की एंट्री होती है accrued income account debit to income account. तो इनकम में इंक्रीज करना है, कोरिस्पॉन्डिंगली एक्रूड इनकम का एक एसेट क्रिएट करना है, तो वही काम करना है, इनकम इंक्रीज करी और एक एसेट क्रिएट करके क्रिएट कर दिया with the name of accrued income. और अगर वो ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो इनकम ऑलरेडी इंक्रीज हो चुकी है, एंट्री हो चुकी है, सिर्फ एक्रूड इनकम एसेट है वो बैलेंस शीट में दिखाना है। वेरी सिंपल, ठीक है। फास्ट चल रहा हूं भाई मैं, क्योंकि ऑलरेडी ये सब रिपीटेटिव पॉइंट्स है, सिर्फ अब आपको प्लेस करनी है सही जगह चीजों को। ऐसी एक होता है income received in advance, income received in advance.
तो इसका क्या करना है? तो भाई पीएनएल अकाउंट में इसको माइनस करना है फ्रॉम इनकम, इनकम कम करनी है। और ये लाइबिलिटी होती है तो बैलेंस शीट में इसको आपको लाइबिलिटी साइड पे दिखाना है। और अगर ये आपको ट्रायल बैलेंस में गिवन है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस कोई भी, तो वही बात है, आपको सीधा बैलेंस शीट पे दिखाना है, इनकम कम नहीं करनी, वो ऑलरेडी कम हो रखी होगी। ठीक है, इसी तरह से फिफ्थ, क्लोजिंग स्टॉक, बताने वाली बात नहीं है भाई क्लोजिंग स्टॉक में, लेकिन फिर भी बता रहा हूं। एक तो क्रेडिट करना है इन ट्रेडिंग अकाउंट, दूसरा आपको बैलेंस शीट में दिखाना है एसेट साइड पे। और ये भी वैसे मैं बता चुका हूं, अगर क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो सिर्फ बैलेंस शीट में दिखाना है, ट्रेडिंग अकाउंट में नहीं डालना। ठीक है, तो एक बिल्कुल समराइज वे में करा रहा हूं भाई, फास्ट फास्ट, ताकि आपको पॉइंट क्लियर रहे। डेप्रीसिएशन, डेप्रीसिएशन इसके ऊपर तो आपका अलग चैप्टर है भाई, इसकी पूरी अकाउंटिंग आप डिटेल में सीखते हो, तो ज्यादा इन डेप्थ नहीं जाना अकाउंटिंग में। सीधी बात है, अगर डेप्रीसिएशन गिवन है तो एक तो पीएनएल अकाउंट में एक्सपेंस आ जाएगा, प्लस हो जाएगा, है ना। और बैलेंस शीट में क्या होगा, बैलेंस शीट में हम इसको माइनस करके दिखाएंगे फ्रॉम एसेट। और अगर आपको ये ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो क्या करना है, अब रट के नहीं कि भाई सिर्फ ओनली बैलेंस शीट, नहीं, अब आपको ये सिर्फ इन पीएनएल अकाउंट ही दिखाना है। क्यों? क्योंकि एसेट ऑलरेडी कम हो चुका होगा, asset, uh, uh, depreciation account debit to asset account, ये एंट्री होती है। अगर ट्रायल बैलेंस में आ रहा है तो एसेट अकाउंट ऑलरेडी क्रेडिटेड है, कम है, तो ट्रायल बैलेंस में एसेट कम होके आ रहा होगा, दोबारा नहीं कम करना। लेकिन डेप्रिसिएशन एक एक्सपेंस है, जस्ट लाइक कोई भी और एक्सपेंस ट्रायल बैलेंस में आ रहा होगा तो वो आपको पीएनएल अकाउंट में दिखाना पड़ेगा, वैसे ही ये भी खर्चा आपको पीएनएल अकाउंट में दिखाना पड़ेगा। ठीक है, पॉइंट समझ आ रहा है भाई क्लियरली? भाई देख लेना, मैं बिल्कुल समराइज वे में लिखवा रहा हूं, आप भी लिखते चलो, क्योंकि बहुत ज्यादा डिटेल में करने का मतलब ही नहीं है, है ना। कॉन्सेप्चुअल बातें हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट आप ऑलरेडी कर चुके हो। ठीक है, नेक्स्ट लिखना seventh, goods distributed as free samples.
Goods distributed as free samples, ठीक है। तो इसका क्या करना है आपको, एक तो पीएनएल अकाउंट में, अच्छा एंट्री याद करते हुए चलना, एडवर्टीजमेंट अकाउंट डेबिट या फ्री सैंपल अकाउंट डेबिट या sales promotion account debit to purchase account, ये एंट्री हमने सीख रखी है। तो अकॉर्डिंगली क्या करना है आपको, पीएनएल अकाउंट में तो आपको एक्सपेंस में दिखा देना है, ठीक है, कोई भी नाम से दिखा देना, चाहे एडवर्टीजमेंट चाहे सेल्स प्रमोशन, आप एक एक्सपेंस के अंदर दिखा देना। और क्योंकि टू परचेज अकाउंट बोला, वैसे तो मैं आपको लिखवा भी चुका था ट्रेडिंग अकाउंट में, याद करना, वहाँ में हम ऑलरेडी लिख चुके हैं कि इसको हम लोग परचेज में से माइनस कर देंगे, माइनस फ्रॉम परचेज, ठीक है जी, एक ये पॉइंट हो गया। अच्छा हाँ, अगर goods distributed in free samples as free sample, sorry, अगर ये आपको ट्रायल बैलेंस में गिवन है, अगर आपको ये ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो याद रखना ओनली इन पीएनएल अकाउंट होगा नहीं वैसा, ऐसा मेरे को लगता है, बट सिर्फ पीएनएल अकाउंट, क्योंकि परचेज ऑलरेडी क्रेडिटेड है, कम है, तो परचेज का जो बैलेंस आ रहा है वो कम ही आ रहा होगा, माइनस होके आ रहा होगा, वो एज इट इज चला जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में। लेकिन जो खर्चा है एडवर्टीजमेंट का या जो भी जिस भी नाम से आ रहा होगा कोरस्पॉन्डिंगली, वो आपका पीएनएल अकाउंट में just like any other expense चला जाएगा, ठीक है। तो जैसे बाकी कोई भी एक्सपेंस ट्रायल बैलेंस में सैलरी वेजेस वगैरह जो भी होती है वो हम लोग डाल देते हैं, वैसे ये भी हमें डालना होगा, ठीक है। इसी तरह से एट्थ लिखो, eighth goods withdrawn for personal use. Entry याद करो, एंट्री सर एंट्री होती थी drawings account debit to purchase account, drawings account debit to purchase account. तो टू परचेज अकाउंट है बोले तो ट्रेडिंग अकाउंट में जहाँ परचेज लिखते हैं उसमें से माइनस हो जाएगा, यस माइनस फ्रॉम परचेज। और दूसरी तरफ सर बैलेंस शीट में हमें याद है अभी थोड़ी देर पहले आपने लिख के दिखाया कि आप कैपिटल में से ड्राइंग्स माइनस करते हो, तो ये हम माइनस कर देंगे कैपिटल में से ड्राइंग्स को, ठीक है। और अगर ये बाय चांस आपको ट्रायल बैलेंस में दिखे इन ट्रायल बैलेंस, तो क्या करना है आपको, अगर ये आपको ट्रायल बैलेंस में गिवन होता है तो फिर आपको ओनली इसका इफेक्ट बैलेंस शीट पे लेना है, क्योंकि परचेज आपका ऑलरेडी कम हो रखा होगा, परचेज आपका ऑलरेडी कम हो रखा होगा। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा गुड्स गिवन एज चैरिटी या डोनेशन, तो सिमिलर है भाई, इसकी एंट्री होती थी चैरिटी अकाउंट डेबिट या donation account debit to purchase account. तो एक तो भाई ट्रेडिंग अकाउंट में, ट्रेडिंग अकाउंट में हम लोग माइनस करेंगे फ्रॉम परचेज, और दूसरी तरफ हम लोग पीएनएल अकाउंट में क्या करेंगे, इसको एक्सपेंस दिखाएँगे, एक्सपेंस में दिखा देंगे। ठीक है, और अगर ये ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो क्या करना है, ओनली पीएनएल अकाउंट, क्योंकि परचेज वही बात है ऑलरेडी कम हो रखी होगी, ओनली आपको पीएनएल अकाउंट में लेना है। ठीक है, उसके बाद goods destroyed by fire etcetera. ठीक है, गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर, तो यहाँ पे दो बातें हो सकती है गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर में, या तो इंश्योरेंस क्लेम रिसीव्ड होगा या जो भी एडमिटेड होगा, या तो इंश्योरेंस क्लेम नॉट रिसीव्ड। दो बातें हो सकती है। अगर जो इंश्योरेंस क्लेम रिसीव्ड नहीं है, या ऐसे लिख देते हैं इसकी ट्रीटमेंट एडजस्टमेंट यहाँ लिख देते हैं, एडजस्टमेंट क्या करनी है आपको इसकी, तो मैं तीन बाइफर्केशन निकालता हूँ। तो एक एडजस्टमेंट मैं आपको वैसे पहले भी सिखा चुका था, याद करना, ट्रेडिंग अकाउंट में लास्ट क्लास में हम इसको क्रेडिट साइड पे दिखा देते हैं। मैंने लॉजिक भी लिखा था कि इसका लॉजिक क्या होता है कि भाई हम चाहते हैं कि हमारे एक्चुअल ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, ये ट्रू परफॉर्मेंस कितनी है, ये हमें पता लगाना होता है, इसलिए हम लोग इसको ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड पे डाल देते हैं। दूसरा हमें क्या करना होता है, हमें पीएनएल अकाउंट में लॉस डालना होता है नेट ऑफ इंश्योरेंस क्लेम, अगर कोई है तो।
मतलब अगर दस हजार का लॉस हुआ और सात हजार का क्लेम एक्सेप्ट हो गया तो हम सिर्फ तीन हजार का लॉस पीएनएल अकाउंट में डालेंगे। और दूसरी साइड हम बैलेंस शीट में एसेट साइड में, बैलेंस शीट में एसेट साइड में हम लोग क्या करेंगे, एक एसेट दिखा देंगे insurance claim receivable, insurance claim receivable, एक ये होता है। बात समझा कि? और अगर इंश्योरेंस क्लेम है ही नहीं तो बात ही खत्म, पूरा ही। अच्छा, क्रेडिट साइड पे पूरा आता है एट कॉस्ट, ये भी लिख दो, हालाँकि ये वहाँ पे भी बताया था, बट ये पूरे कॉस्ट पे आता है। ट्रेडिंग अकाउंट में तो पूरा कॉस्ट पे आएगा, जितनी की भी लॉस है, जितने की भी गुड्स डिस्ट्रॉय हुए हैं, पूरा आपका ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड पे आ जाएगा। पीएनएल अकाउंट में नेट ऑफ क्लेम आएगा, और अगर कोई क्लेम नहीं है तो फिर पूरा ही आ जाएगा, और अगर क्लेम है तो बैलेंस शीट में एसेट साइड पे इफेक्ट आएगा। ठीक है, ये एक बात हो गई। अच्छा, इलेवेंथ, इलेवेंथ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो बच्चों पता नहीं क्यों मैं बिल्कुल भी एग्री नहीं करता, दो एडजस्टमेंट्स जो सोल प्रोप्राइटर के केस में पूछी जाती है अक्सर, आई डोंट एक्सेप्ट दैट, मतलब I don't agree with that adjustment कि सोल प्रोप्राइटर के केस में नहीं होनी चाहिए, बट वो दे देता है तो मुझे सिखाना पड़ेगा। एक होता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, इसकी जर्नल एंट्री आप लिख लो, शायद ये हमने एडजस्टमेंट एंट्रीज के चैप्टर में ना लिखी हो। Interest on capital account debit to capital account होता है, टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का मतलब हुआ कि बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको एक्सपेंस की तरह ट्रीट करते हैं। तो बेसिकली जो प्रोप्राइटर ने कैपिटल लगा रखी है बिजनेस में, उस पर हम उसको इंटरेस्ट दे रहे होते हैं, है ना, और कोरिस्पॉन्डिंगली हम लोग इंटरेस्ट क्योंकि प्रोप्राइटर को दे रहे हैं तो हम उसका कैपिटल इंक्रीज कर देते हैं, ये काम करते हैं। अकॉर्डिंगली इसकी एडजस्टमेंट क्या होती है, इसकी एडजस्टमेंट फटाफट से देख लो, होनी नहीं चाहिए भाई, ये क्यों गिवन होता है मुझे आज तक नहीं समझ आया, सोल प्रोप्राइटर के केस में नहीं होना चाहिए, बट वो देता है, ठीक है। तो देखो पीएनएल अकाउंट में एक्सपेंस आ जाएगा, एक्सपेंस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के नाम से, और कोरिस्पॉन्डिंगली बैलेंस शीट में हम लोग ये प्लस कर देंगे इन कैपिटल। और अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको ट्रायल बैलेंस में गिवन है, अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको ट्रायल बैलेंस में गिवन है, इट मींस कैपिटल ऑलरेडी बढ़ी हुई है। हालाँकि ऐसा होगा नहीं, ऐसा होगा नहीं, आई डोंट थिंक ऐसा कभी होगा, क्योंकि interest on capital year end पे ही निकाला जाता है। बट अगर गिवन है तो बस पता होना चाहिए only in PNL account, only in PNL account, clear. इसी तरह से एक और इसका भाई होता है, एक और एडजस्टमेंट जिससे मैं बिल्कुल एग्री नहीं करता, that is interest on drawings.
Interest on drawings. Interest on drawings में पहले जनरल एंट्री लिख लो क्या होती है, इसकी एंट्री होती है capital account debit to interest on drawings account. तो यहाँ क्या फंडा होता है, बेसिकली जो प्रोप्राइटर ड्राइंग्स वगैरह करता है उस पर हम लोग इंटरेस्ट चार्ज कर देते हैं, फर्म उस पर इंटरेस्ट चार्ज कर देती है, तो फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक इनकम हो जाती है। और क्योंकि फर्म ये प्रोप्राइटर से चार्ज करती है तो कोरिस्पॉन्डिंगली कैश में लेन देन करने की जगह सीधा उसके कैपिटल से एडजस्ट कर देती है, तो कैपिटल उसका कम कर देते हैं, है ना। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में पार्टनर को, सॉरी पार्टनर निकल जाता है क्योंकि पार्टनरशिप में आता है, बट हाँ प्रोप्राइटर को देना होता था तो उसका कैपिटल इंक्रीज करते थे, अकॉर्डिंगली उसको क्रेडिट करते थे। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स के केस में प्रोप्राइटर से लेना है इसलिए उसका कैपिटल डिक्रीज कर देते हैं, अकॉर्डिंगली कैपिटल को डेबिट करते हैं। तो इसका, इसकी एडजस्टमेंट क्या क्या होती है फाइनल accounts के अंदर, जब अगर ये फाइनल accounts में आपको गिवन हो तो आपको क्या करना है, एक तो पीएनएल अकाउंट में इसको इनकम की तरह दिखाना है, यानी क्रेडिट साइड पे लिख लो चाहे तो क्रेडिट, और दूसरा आपको बैलेंस शीट में माइनस करना है फ्रॉम कैपिटल। तो याद करना भी जब मैंने बैलेंस शीट बनाया था तो मैंने कैपिटल में capital, net profit, net loss, drawings, उसके बाद मैंने अदर एडजस्टमेंट्स प्लस माइनस लिखी थी, तो ये वो वाली उसमें कवर हो जाएँगी, ठीक है। और वैसे होगा नहीं, बट अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स आपको ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो याद रखना ओनली इन पीएनएल। क्यों? क्योंकि इसका मतलब ये है कि कैपिटल से वो ऑलरेडी एडजस्टेड होगा, ठीक है। ये हो गया। एक एडजस्टमेंट और, managers commission, managers commission, managers commission. तो इसका क्या एडजस्टमेंट होती है, इसको हम एक तो पीएनएल अकाउंट में एक्सपेंस में दिखा देते हैं मैनेजर कमीशन के नाम से, और दूसरा हम लोग बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड दिखा देते हैं, जस्ट लाइक आपका, जस्ट लाइक आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। तो इसके ब्रैकेट में लिख लेता हूं सेम एज आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। तो बिल्कुल पहले नंबर पे जो हमने आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस किया था उसके तरह ही बिल्कुल इसका काम चलता है, ठीक है। उसके बाद फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ मैं आपको ज्यादा डिटेल में, डिटेल में करा ही नहीं रहा, मतलब मैं बस लिख के छोड़ दे रहा हूं आपके लिए। वो है bad debts, provision for doubtful debts, And provision for discount on debtors covered in separate chapter. सब कवर कर रखा है बच्चों, वहाँ की पीएनएल में क्या डालना है, बैलेंस शीट में कैसे दिखाना है, सब कुछ कवर्ड है डिटेल में, कृपया आप वहाँ से देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे मेथड वन, मेथड टू, दो मेथड सीखे हुए हैं हमने, वो भी लिख देता हूँ। मेथड वन एंड टू के नाम से हमने अलग अलग मेथड सीख रखे हैं, जो भी है ये आपको वहाँ से रेफर कर लेना है, ठीक है जी। तो मैंने सारे देखो इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स मेरे हिसाब से जो है वो सब आपको लिखवा दिए, ठीक है। बाकी अगर कोई पॉइंट आता है किसी क्वेश्चन में तो वो हम लोग वहाँ पे डील कर लेंगे। तो अगली को जो क्लास होगी उसमें हमारा फोकस अब क्वेश्चंस पे रहेगा, ठीक है। जब तक मैं आपको दो क्वेश्चंस होमवर्क पे देना चाहता हूँ, दो क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क पे देना चाहता हूँ बच्चों, अगर आप अलाउ करो तो। एक आपका है इलस्ट्रेशन नंबर थ्री और एक मैं बता देता हूँ और क्या है, इलस्ट्रेशन नंबर नाइन। ये दो क्वेश्चंस आपके होमवर्क में। इलस्ट्रेशन थ्री एक बिल्कुल ही टुच्चा क्वेश्चन है जहाँ उसने खर्चे वर्चे दे रखे हैं, कहाँ आएँगे नहीं आएँगे वो सब वो बता रहा है, ये दे रखा है। और ये इलस्ट्रेशन नंबर नाइन में आपको ट्रेडिंग एंड पीएनएल दोनों अकाउंट बनाने हैं, ठीक है। तो ट्रेडिंग अकाउंट सीख लिया अलग से, पीएनएल अकाउंट अलग से सीख लिया, आप दोनों को साथ बनाना है। तो ट्रेडिंग अकाउंट बनाओगे उसमें ग्रॉस प्रॉफिट जो भी है लिखे निकलेगा वो पीएनएल अकाउंट में जाएगा और वहाँ से आपका पीएनएल अकाउंट आगे पूरा बनेगा, ठीक है। तो वो आपको होमवर्क में करना है, ठीक है। तो प्लीज ये दो क्वेश्चन आप होमवर्क में करिएगा। बाकी नेक्स्ट क्लास में हम बैलेंस शीट वगैरह के क्वेश्चन जो भी है वो कर लेंगे, एडजस्टमेंट्स वगैरह जो भी है सब आती है वो हम लोग डील कर लेंगे अगली क्लास में, ठीक है जी। तो बस आज के लेक्चर में इतना ही कवर करते हैं बच्चों। आई होप आपको मेरी सारी बातें समझ आई होंगी आज की। अगर आपको ये लेक्चर हेल्पफुल लग रहे हैं तो प्लीज बच्चों इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, कमेंट्स कर सकते हैं आप अपने अच्छे अच्छे। अब अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे छोटा सा चैनल है, आप सब्सक्राइब कर दी, कर दीजिएगा। मेरे साथ आप इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं और फ्यूचर लेक्चर की नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए जब भी नेक्स्ट लेक्चर आ जाए, ठीक है। तो मुझे अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, हँसी खुशी रहिए, एक दूसरे की मदद करते रहिए और पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़ाई करते रहिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and take care.